Hello everyone, welcome back to the channel. My name is Gagan and your instructor via Newton School. तो आज के अपन इस वाले वीडियो से एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। तो बेसिकली ये वाली सीरीज 30 डे का कोडिंग चैलेंज होने वाली है। इस 30 डे के कोडिंग चैलेंज में अपन क्या करने वाले हैं, कंप्लीट Node JS को कवर करने वाले हैं। अगर आप Node JS में बिल्कुल बिगिनर हैं या आपने अभी तक सीखना स्टार्ट नहीं किया है तो आप इस 30 डे कोडिंग चैलेंज को ले सकते हो और इसे कंप्लीट कर सकते हो। तो इस चैलेंज के कंप्लीट होने के बाद आप कंप्लीट Node JS के बारे में जान जाओगे किस तरीके से अपन Node JS के हेल्प से अपन वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हैं। तो बिना देर के करते हैं हमारे इस चैलेंज को स्टार्ट। तो सबसे पहले नंबर के अपन वीडियो में देखने वाले हैं Node JS के इंट्रोडक्शन के बारे में। तो मैं आपको बता देता हूं कि हमारा हर एक दिन एक वीडियो आ रहा होगा Node JS के ऊपर। तो आप क्या कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वाली प्लेलिस्ट को या इस वाली सीरीज को अपने ब्राउजर पे बुक मार्क कर लीजिए, जिससे आपको मैनुअली सर्च ना करना पड़े। तो बिना देर क्यों करते हैं हमारे आज के इस वीडियो से इस सीरीज को स्टार्ट। लेकिन हाँ, उससे पहले मैं आपको छोटा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा न्यूटन स्कूल के बारे में। ओके, तो न्यूटन स्कूल बेसिकली एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है जहां से आप टेक इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो न्यूटन स्कूल का मेन मोटिव क्या है कि आपको 6 महीने का फुल स्टैक डेवलपर बनने की आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाएगा। और जैसे ही आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो न्यूटन स्कूल का 300 से ज्यादा टेक कंपनी के साथ नेटवर्क है, जिसमें आपको गारंटेड प्लेसमेंट करवाया जाता है मिनिमम 5 लाख CTC के साथ। और जब आपका किसी भी टेक इंडस्ट्री में मिनिमम 5 लाख CTC के साथ प्लेसमेंट हो जाता है तभी आपको पे करना होता है, मतलब पहले प्लेसमेंट और उसके बाद न्यूटन स्कूल को पेमेंट। तो बस गाइस यही था न्यूटन स्कूल के बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन। और अब चलते हैं हमारे आज के इस वाले वीडियो टॉपिक पे। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको बता दिया था कि ये हमारा 30 डे का कोडिंग चैलेंज होने वाला है। तो सबसे पहले आज के इस वीडियो में Node JS का इंट्रोडक्शन के बारे में देख रहे होंगे और हर एक दिन अपना क्या होगा, Node JS के ऊपर वीडियो आ रहा होगा। तो आप क्या कीजिए, इस वाली प्लेलिस्ट को, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, अब मैं वापस अपने VS Code editor में आता हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है कि इंट्रोडक्शन यहाँ पे नोट डाउन कर रखा है Node JS के बारे में। ओके, तो मैं आपको बताता हूँ कि मैं Node JS basically क्या होता है। तो Node JS खुद से कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, खुद से कोई भी फ्रेमवर्क नहीं है। ये हमारा क्या करता है कि जो हमारा जावास्क्रिप्ट होता है ना, उसको रन टाइम एनवायरनमेंट है। मतलब ये हमारा जावास्क्रिप्ट के लिए एक रन टाइम एनवायरनमेंट है जो क्या कर सकता है, जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट का कोड होने वाला उसको आउटसाइड the browser हम उसको रन करवा सकते हैं Node JS की हेल्प से। तो ये वाली चीज मैंने क्या बोल दिया है आपको नहीं समझ आई होगी, मैं आपको वापस एक एक्सप्लेन करता हूँ इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे अपने व्हाइट बोर्ड पे आता हूँ तो मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में। ओके, तो यहाँ पे मैं अपना व्हाइट बोर्ड ओपन कर लेता हूँ। देखिए, तो जो हमारा Node JS होने वाला है ना, खुद से तो कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, लेकिन ये क्या करता है कि जो हमारा जावास्क्रिप्ट होता है ना, उसका एक रन टाइम एनवायरनमेंट है। अब इसको किसकी हेल्प से क्रिएट किया गया था, तो इसको क्रिएट किया गया था जो हमारा क्रोम ब्राउजर होता है ना, जो हमारा क्रोम ब्राउजर है, क्रोम ब्राउजर, उसका जो जावास्क्रिप्ट इंजन है V8 engine. Okay, इसकी हेल्प से क्या किया गया था, V8 engine की हेल्प से इसको Node.js को क्रिएट किया गया था। यहाँ पे मैंने दो चीज़ें आपको बता दी हैं। यहाँ पे एक तो जावास्क्रिप्ट का रन टाइम एनवायरनमेंट है, इसका मतलब ये है कि जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट का कोड होने वाला है ना उसको आउटसाइड the browser upon run करवा सकते हैं। और सेकंड नंबर पे मैंने यहाँ पे यूज ये बताया V8 engine के बारे में। तो V8 engine actually क्या है कि जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट का अपन कोड एग्जीक्यूट करते हैं हमारे क्रोम ब्राउजर में, तो फॉर एग्जाम्पल मैं वापस आपको एक एग्जाम्पल के शो करता हूँ। मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आप देखिएगा कि इस स्क्रीन को मैं क्लियर करता हूँ। अब मैं यहाँ पे कोई भी अगर मैं जावास्क्रिप्ट का कोड यहाँ पे ऐड करना चाहूँ ना, मान लीजिए यहाँ पे मैं एक वेरिएबल यहाँ पे इस तरीके से क्रिएट करता हूँ यहाँ पे, और इसको नेम इस स्ट्रिंग नेम असाइन कराता हूँ इस तरीके से। और अगर मैं यहाँ पे एक को इस तरीके से करूँ तो यहाँ पर आप देखिए मेरे को इस तरीके से गगन मेरे को शो कर रहा है। तो ये हमारा जावास्क्रिप्ट का कोड है, ये किस तरीके से एग्जीक्यूट हो रहा है। तो ये हमारा क्रोम ब्राउजर होता है, उसमें एक जावास्क्रिप्ट का इंजन है V8 engine, उसकी हेल्प से ये वाला हमारा क्या होता है, ये जावास्क्रिप्ट का कोड एग्जीक्यूट होता है। तो वही सेम चीजें यहाँ पे होने वाली है कि जो हमारा अभी अपने क्या देखा ब्राउजर पे देखा हो ना, अभी अपन किसको आउटसाइड the browser इसको रन करवा रहे हैं, मतलब अपन सर्वर पे रन करवा रहे हैं। तो सर्वर पे रन करवाने के लिए अपन जावास्क्रिप्ट को कोड क्या यूज करते हैं, Node.js का यूज करते हैं। तो Node.js को बनाया गया था, क्रोम ब्राउजर होता है उसका V8 engine की हेल्प से एक जावास्क्रिप्ट का रन टाइम एनवायरनमेंट तैयार किया गया था। तो ये हमारा बेसिक है कि हमारा Node.js क्या होता है। ओके, तो Node.js खुद से एक अलग से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, इससे एक ये सिंपल क्या है, एक जावास्क्रिप्ट का रन टाइम एनवायरनमेंट है। इसकी हेल्प से अपन क्या कर सकते हैं, जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट का कोड होने वाला है ना उसको आउटसाइड the browser अपन उसको रन करवा सकते हैं। ओके, तो पहले अपन सिंपल जावास्क्रिप्ट की हेल्प से क्या create only front end application create क्या करते थे, मतलब अपन ब्राउजर क्लाइंट साइड वाली चीजें करते थे। लेकिन जब से हमारा Node.js आया उसकी हेल्प से अपन क्या करते हैं, सर्वर साइड वाले भी एप्लीकेशन हम Node.js की हेल्प से इजीली क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो क्लाइंट साइड का मतलब होता है आपका ब्राउजर साइड और सर्वर। मान लीजिए क्लाइंट साइड और सर्वर साइड के बारे में आपको बता देता हूँ। तो मान लीजिए क्लाइंट साइड इस तरीके से आपका, तो क्लाइंट क्या होगा, ये आपका क्लाइंट साइड हो गया, ठीक है। अब क्लाइंट साइड आपका कुछ भी रिक्वेस्ट कर रहा है, मान ले कुछ भी, और ये आपका सर्वर हो गया, ये आपका सर्वर। ओके, तो क्लाइंट साइड जो भी रिक्वेस्ट करेगा ये हमारा जाएगा सर्वर पे, और सर्वर इसके रेस्पॉन्ड में कुछ चीजें, कुछ भी रिक्वेस्ट होगा उसको रेस्पॉन्स कर रहा होगा। ओके, तो ये हमारा सिंपल क्लाइंट और सर्वर के बारे में होगा। इसके बारे में अपन आने वाले वीडियोस में अपन और डिटेल में देखने वाले हैं। ओके, अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी हिस्ट्री के बारे में, इसकी जो हमारे Node.js है इसकी हिस्ट्री एक्चुअली क्या है। तो पहले तो अपन क्या करते थे, जो भी हमारा फ्रंट एंड एप्लीकेशन क्रिएट करते थे ओनली जावास्क्रिप्ट की हेल्प से ओनली फ्रंट एंड एप्लीकेशन he create किया करते थे। लेकिन 2009 में क्या हुआ था कि एक हमारे गूगल के एक इंजीनियर थे, उन्होंने क्या किया कि जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट, और सॉरी मैं वापस यहाँ पे आता हूँ VS code editor में, तो उन्होंने क्या किया, जो हमारा क्रोम ब्राउजर होता है ना उसका V8 engine को यूज करते हुए, जो भी हमारा V8 engine है उसको यूज करते हुए उसको C++ होने वाला ना, ये एक C++ इस तरीके से, ओके, C++ के अंदर इसको V8 engine को एम्बेड कर दिया। ओके, और इससे उन्होंने एक चीज तैयार की, वो बनी हमारी node.exe file. Okay, exe file. तो इसकी हेल्प से क्या कर रहे थे, जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट का कोड है उसको अपन सर्वर साइड में उसको रन करवा रहे थे। तो और फिर ये वाली चीज हमारी बाद में बन गई हमारी Node.js। Okay, तो ये इसकी सिंपल सी बेसिक सी हिस्ट्री है कि इसको किसकी हेल्प से क्रिएट किया गया था, C++ C++ को और V8 engine दोनों को एम्बेड करके एक node.exe file create की और उसके बाद उन्होंने इसको Node JS में इस तरीके से कन्वर्ट हो गया। ओके, तो ये इसका बेसिक सा हिस्ट्री है। तो ये हो गया हमारा किसके बारे में कि Node JS क्या है और इसके बेसिक से इसकी हिस्ट्री के बारे में। अब यहाँ पे देखते हैं कि Node JS का कहाँ कहाँ इसका यूज किया जाता है। तो जो मेनली इसका यूज किया जाता है ना, वो इसमें यूज किया जाता है डाटा स्ट्रीमिंग एप्लीकेशंस के लिए। तो मैं आपको आने वाले वीडियोस में इसके फीचर्स के बारे में बताऊंगा, तब आपको ये अच्छे वाली चीज़ें समझ में आएंगी कि इसे डाटा स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन के लिए क्यों यूज किया जाता है। और इसका जो सेकंड सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है जो इसके रियल टाइम चैट एप्लीकेशन होता है उसको बनाने के लिए इसका Node JS का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। और जो हमारी कंपनी होगी लाइक माइक्रोसॉफ्ट, उबर और पेपल, उनके टेक स्टैक में भी अभी Node JS का यूज किया जाता है। ओके, तो ये हमारी बेसिक सी इन्फॉर्मेशन हो गई हमारी Node JS के बारे में। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि हमारे Node JS सीखने के लिए क्या क्या प्रेरिक्विजिट्स होनी चाहिए। ओके, तो आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो होनी चाहिए जावास्क्रिप्ट के बारे में। ऐसा नहीं है कि आपको जावास्क्रिप्ट के बारे में कुछ भी पता नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि आप बिल्कुल आपको एडवांस होना है। मैं आपको जावास्क्रिप्ट के टॉपिक्स भी साथ के साथ कवर करता रहूंगा जो हमारे 30 डे कोडिंग चैलेंज होने वाला है। तो आपको इसमें टेंशन नहीं लेना, आपको बेसिक जावास्क्रिप्ट के बारे में पता होना चाहिए, अपन किस तरीके से वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से अपन फंक्शंस क्रिएट करते हैं। ये आपको अगर आप बेसिक चीज़ भी आपको पता होगी तो भी आप यहाँ पे Node JS series को देखना स्टार्ट कर सकते हो। और सेकंड चीज़ इसमें क्या होने वाला है, वेब एप्लीकेशन। तो अपन Node JS की हेल्प से क्या करने वाले, वेब एप्लीकेशन क्रिएट करने वाले हैं। तो आपको स्टाइलिंग वाले पार्ट पे भी थोड़ा बहुत आना चाहिए, मतलब आपको HTML CSS के बारे में पता होना चाहिए, अपन किस तरीके से कोई भी वेबसाइट का बेसिक सा लेआउट तैयार कर सकते हैं। और अपन यहाँ पे स्टाइलिंग के लिए तो ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, बूटस्ट्रैप का यूज करते हुए अपन सिंपल अपन लेआउट तैयार कर लेंगे। तो ये था हमारा आज का इस वीडियो को बनाने का मोटिव कि मैं आपको बता सकूँ कि Node JS actually में क्या है। तो Node JS क्या है, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है खुद से, कोई भी हमारा फ्रेमवर्क नहीं है। वो क्या यूज करता है, वो जावास्क्रिप्ट को यूज करता है as an a programming language. और सिंपल क्या है, वो एक जावास्क्रिप्ट का रन टाइम एनवायरनमेंट है जिसकी हेल्प से अपन क्या करते हैं, जो भी हमारा जावास्क्रिप्ट का कोड होने वाला है उसको आउटसाइड the browser, मतलब अपन सर्वर पर उसको रन करवा सकते हैं। और जो इसको Node JS को क्रिएट किया गया था, किसकी हेल्प से क्रिएट किया गया था, जो हमारा क्रोम ब्राउजर होता है उसका V8 JavaScript engine की हेल्प से Node JS को क्रिएट किया गया था। ओके, और इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट जो अपन इसका पूरा कंप्लीट इस सीरीज में अपन रेफरेंस लेने वाले हैं, वो अपन यहाँ से लेने वाले हैं nodejs.org। Okay, तो आप इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो में अपन क्या करने वाले हैं, कंप्लीट Node JS का इंस्टॉलेशन देखने वाले हैं हमारे सिस्टम के लिए। तो आप क्या कीजिएगा, सबसे पहले तो आप इस वाली प्लेलिस्ट को अपने ब्राउजर पे बुक मार्क कर लीजिए। ओके, कंप्लीट ये हमारा 30 डे का कोडिंग चैलेंज होने वाला है, आप इसको ब्राउजर पे बुक मार्क कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, आपको मैनुअली सर्च ना करना पड़े। तो हमारा 30 दिन के अंदर हमारे 30 दिन 30 वीडियो होने वाले, मतलब हर एक दिन शाम को 7 बजे हमारा वीडियो प्रीमियम हो रहा होगा। ओके, तो बस गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं हमारे डे 2 में, जिसमें अपन क्या करने वाले हैं, कंप्लीट सेटअप देखने वाले हैं हमारे सिस्टम के लिए Node JS का। ओके, तो बस गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।